Hello Dosto mai hu engineer Ehsan Azimi, swagat hai aap sabhi ka Es Home Design के फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में देखेंगे दो भाई के कॉन्सेप्ट का घर का डिज़ाइन। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये है दो भाई के कॉन्सेप्ट का घर का डिज़ाइन। इसका यहाँ पे आपको नक्शा भी दिखाने वाला हूँ और इसके अंदर में क्या-क्या है वो भी आपको यहाँ पे थ्री डी में दिखाऊंगा। दोस्तों यदि आप भी इंटरेस्टेड हैं, देखना चाहते हैं तो सबसे पहले इसका थ्री डी डिज़ाइन देख लीजिए किस तरह का डिज़ाइन है। उसके बाद इसका यहाँ पे नक्शा और इसके अंदर में क्या-क्या है वो भी देखेंगे। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यदि आप भी चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो दोस्तों जैसा कि आपने थ्री डी में देखा किस तरह का लगा डिज़ाइन, आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब इसके अंदर में क्या-क्या है वो देख लेते हैं। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं सामने इस तरह से ओपन जगह रखा गया है और सामने यहाँ पे पोर्च बनाया गया, ठीक है। पोर्च के यहाँ पे सामने देख सकते हैं इस तरह से स्टेप होगा। इस स्टेप से यहाँ पे डोर देख लीजिए, ठीक है। इस डोर से बरामदे में आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको चलिए दिखाता हूँ, इस तरह से यहाँ पे बरामदा दिया गया है, ठीक है। बरामदे के सामने यहाँ पे एक गेस्ट रूम मिल जाता है और ये वाले डोर से अंदर आ जाते हैं। ये वाले डोर देना चाहते हैं दे सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पे डोर नहीं भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे जो सामने है ये वाला मेन डोर होगा तो इसे बंद करने से प्राइवेसी आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से अंदर आ जाते हैं। अंदर आने के बाद यहाँ पे देख लीजिए इस तरह से यहाँ पे एक टॉयलेट दिया गया है और इधर एक बाथरूम दिया गया, ठीक है। और उसके बीच में इस तरह से यहाँ पे एक यूटिलिटी एरिया मिल जाता है। वॉशिंग मशीन वगैरह यहाँ पे लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, बेसिन लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए इधर एक बेडरूम दिया गया है और यहाँ पे एक बेडरूम दिया गया, ठीक है। और उसके सामने यहाँ पे देख लीजिए एक किचन दिया गया है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे देख लीजिए किचन किस तरह का है यहाँ पे है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इस साइड में हमने देख लिया कि यहाँ पे एक बेडरूम और इधर एक बेडरूम हो गया और एक टॉयलेट बाथरूम एक भाई के लिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सामने बीच में एक सीढ़ी दिया गया है, तो इस डोर से सीढ़ी से अंदर जाएंगे तो यहाँ पे चलिए इस डोर को हटा देता हूँ। तो देख सकते हैं चलिए इस डोर को मैंने हटा दिया और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से सीढ़ी चढ़ने के लिए दिया गया है, ऐसे करके और आएंगे और ऐसे करके फर्स्ट फ्लोर पे चले जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए इस साइड में भी उसी तरह से एक किचन दिया गया है और यहाँ पे एक बेडरूम दिया गया है और यहाँ पे एक बेडरूम दिया गया है। और सामने यहाँ पे देख लीजिए डाइनिंग स्पेस मिल जाता है और इधर एक डोर दिया गया है इस साइड में बाहर जाने के लिए। इधर भी ज़मीन है, एक्चुअली ये एक क्लाइंट के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग बनाया गया था, ठीक है। तो इधर भी ज़मीन है उसका, तो इधर से निकलने के लिए ये डोर दिया गया था, ठीक है। तो इस तरह से आपने देखा सामने भी एक डोर हो जाएगा बरामदा के साइड, और यदि चाहें तो इधर से भी ये वाले डोर से साइड से आकर के अंदर आ सकते हैं। तो दोस्तों यदि चाहें तो इसी तरह से यहाँ पे दे, देख सकते हैं टॉयलेट बाथरूम दिया गया है और ये टॉयलेट बाथरूम इस साइड में भी बना सकते हैं यदि इधर ज़मीन नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए ये वाला डोर नहीं देंगे और इसी तरह से टॉयलेट बाथरूम इस साइड में भी बना लेंगे। तो चलिए अब इसका नक्शा देख लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं ये है उसका नक्शा। सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए ये एक पोर्च दिया गया है सामने। दोस्तों यहाँ पे देखा जाए कि ये जो पिलर का दूरी दिया गया है आउटर टू आउटर यहाँ पे 12 फीट है। और यदि बात किया जाए तो ये पोर्च जो है ये पिलर से छत यहाँ पे थोड़ा आगे बढ़ाएंगे और यहाँ से इस फेस से 13 फीट का होगा, ठीक है। और अंदर से बात किया जाए तो यदि यहाँ से लेकर के यहाँ तक 16 फीट का यहाँ पे पोर्च मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए सामने बरामदा मिल जाता है, इस डोर से अंदर आ जाएंगे, ठीक है। अंदर आने के बाद यहाँ पे देख लीजिए 9 फीट 11 इंच बाई 12 फीट का एक बरामदा मिल जाता है। बरामदा के सामने एक गेस्ट रूम दिया गया है, ठीक है। गेस्ट रूम का साइज 10 बाई 12 का दिया गया है, ठीक है। दोनों भाई में से किसी का भी गेस्ट आएगा तो यहाँ पे वो रेस्ट कर सकते हैं, उसके लिए यहाँ पे ये रूम बनाया गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अंदर आ जाएंगे। अंदर आने के बाद यहाँ पे देख लीजिए दोनों साइड में डाइनिंग हॉल मिलेगा, ठीक है। 8 फीट 6 इंच का दिया गया है इधर से डाइनिंग हॉल। और यहाँ पे देख लीजिए सेंटर में एक सीढ़ी दिया गया है, ऐसे करके और चढ़ेंगे और ऐसे करके फर्स्ट फ्लोर पे चले जाएंगे। सीढ़ी की यहाँ पे चौड़ाई की बात किया जाए तो 3 फीट 6 इंच का दिया गया है और स्टेप जो होगा इसका राइजर 6 इंच का और ट्रेड 10 इंच का, ठीक है। और यहाँ पे सामने देख लीजिए ये क्लाइंट के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ये बनाया गया था, छः बाई दस का यहाँ पे किचन दिया है, क्योंकि उसे ज़्यादा बड़ा किचन नहीं चाहिए था, उसके हिसाब से ये किचन दिया गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए बारह बाई पंद्रह का यहाँ पे बेडरूम दिया गया है। और सामने यहाँ पे देख लीजिए टॉयलेट दिया गया है 3 फीट 8 इंच बाई आठ पाँच फीट एक इंच का। उसके बाद चार बाई पाँच फीट एक इंच का एक बाथरूम दिया गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सामने देख लीजिए बारह बाई पंद्रह का और एक बेडरूम दिया गया है। तो इस तरह से सीढ़ी के इस साइड बात किया जाए, एक रूम इधर हो गया, एक रूम इधर, दो रूम, किचन, टॉयलेट, बाथरूम, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे इस साइड में भी देख सकते हैं सेम रूम का साइज होगा, एक रूम, दो रूम और यहाँ पे किचन, ठीक है। और इधर भी डाइनिंग स्पेस मिल जाएगा और इधर भी मिल जाएगा, ठीक है। और अपने हिसाब से यदि चाहे तो डाइनिंग का स्पेस बढ़ा सकते हैं, ठीक है। यदि प्लॉट की लंबाई चौड़ाई काफ़ी है तो उसके अकॉर्डिंग ये डाइनिंग छोटा पड़ जाएगा आठ फीट छः इंच का, उसके लिए कम से कम बारह चौदह फीट रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखा जाए तो इस साइड में यहाँ पे देख सकते हैं डॉट डॉट लाइन जो ग्रीन लाइन जो है, ठीक है, इधर ये प्लॉट खाली है तो उसके लिए एक और भी डोर दिया गया है, चाहे तो इधर से भी अंदर आ सकते हैं या साइड से ऐसे आकर के और इधर से भी अंदर जा सकते हैं, ठीक है। और इधर यदि प्लॉट नहीं होगा तो ये डोर बंद कर देंगे, इधर भी टॉयलेट बाथरूम बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपने देख लिया दोनों भाई के लिए बराबर दो रूम किचन टॉयलेट बाथरूम दिया गया है, ठीक है। दोस्तों यदि बात किया जाए कि ये जो नक्शा बनाया गया है कितना फीट में बनाया गया है, इसकी चौड़ाई है छियालीस फीट, ठीक है। मकान की जो चौड़ाई होगी छियालीस फीट और लंबाई चालीस फीट दो इंच, ठीक है। काफ़ी लोगों का कमेंट रहता है कि कितना बाई कितना में बना हुआ है, उसके लिए आप समझ लीजिए, उसके लिए यहाँ पे समझ लीजिए छियालीस फीट चौड़ाई है, चालीस फीट दो इंच इसकी लंबाई है और यहाँ पे तेरह फीट की यहाँ पे पोर्टिको या पोर्च का है, ठीक है। तेरह फीट इधर लंबाई लिए तो मतलब चालीस और तेरह तिरपन, ठीक है। तिरपन फीट जगह तो ऐसे ही चाहिए। उसके बाद पीछे कम से कम डेढ़ से दो फीट जगह छोड़ने के लिए, ठीक है, ताकि वेंटिलेशन होगा। उसके बाद इधर भी डेढ़ से दो फीट जगह छोड़ना पड़ेगा और इधर यदि आपका प्लॉट है तो ठीक है, अदरवाइज डेढ़ से दो फीट इधर भी छोड़ेंगे और सामने कम से कम पंद्रह बीस फीट हो तो वो चलेगा, ठीक है। तो इस तरह से आपने देख लिया कि किस तरह का नक्शा है। यदि आप भी मेरे से नक्शा बनवाना चाहते हैं तो आप दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं।
आई होप कि दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। मिलते फिर और एक न्यू प्लानिंग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।